हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले एक सब्सक्राइबर, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि उनको जानना है कि कौन सी ऐसी बैंक है जो हमको सबसे कम इंटरेस्ट रेट पर जो है two wheeler loan प्रोवाइड करती है। तो आज हम आपको top 6 ऐसे बैंक के बारे में बताने वाले हैं जो आपको two wheeler loan प्रोवाइड करते हैं, किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर करते हैं, क्या प्रोसेसिंग फीस लगती है, क्या जो है यहाँ पे एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती है। तो डिटेल में इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करेगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ पे जो बैंक यहाँ पे हमने ली हुई है top 6, उसमें सबसे पहली नंबर पे आती है बैंक ऑफ बड़ौदा, जिसमें देखिए रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होती है 13.65% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की यहाँ पे स्टार्टिंग हो रही है। और यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस जो आपकी लगेगी वो 2% तक लगेगी आपके लोन अमाउंट का, जो कि मिनिमम ढाई सौ रुपए तक की आपकी होगी। अब यहाँ पे आपको बेनिफिट्स वगैरह क्या देखने को मिलेंगे, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट जैसे कि बताया 13.65 से स्टार्टिंग होगी। मिनिमम प्रोसेसिंग चार्जेस यहाँ पे लगते हैं आपके। लोन अमाउंट मैक्सिमम आप 10 लाख रुपए तक का ले सकते हो, कोई भी प्री क्लोजर चार्जेस नहीं है, मतलब अगर आप जो है टाइम से पहले भी अपना लोन चुका देते हो तो आपसे कोई चार्जेस वगैरह यहाँ से नहीं लिए जाएंगे। फीचर्स अगर देख लेते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे जो यहाँ पे कौन कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी सैलरीड इंडिविजुअल हो गया, बिजनेसमैन हो गया, प्रोफेशनल हो गया, फार्मर हो गया, वो लोग यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज अप्लाई करने की 21 साल है और मैक्सिमम 70 साल की एज तक जो है आप अपना लोन दे सकते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम 10 लाख रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो, वो भी आप मैक्सिमम 5 साल के लिए लोन अमाउंट ले सकते हो। एलिजिबिलिटी क्या रिक्वायर होती है, देखिए salaried employee, businessman, professional, farmer, staff और एक्स स्टाफ मेंबर अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी two wheeler loan आप प्राइवेट यूज के लिए यहाँ से लोन के तौर पर ले सकते हो। तो ये देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा में जो है एलिजिबिलिटी और फीचर्स वगैरह मिलेंगे। अब जो नेक्स्ट बैंक हमने यहाँ पे ली है वो है आपकी एसबीआई। तो एसबीआई में देख सकते हो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चलता है two wheeler loan का वो होती है 17.80 से स्टार्टिंग होती है और 19.55% तक यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। यहाँ पे देख लेते हैं आपको कौन कौन सी स्कीमें चलती हैं। तो यहाँ पे देखिए तीन स्कीमें चलती है। सबसे पहले SBI two wheeler loan scheme, जिसमें आप 3 लाख रुपए तक का two wheeler loan का अमाउंट ले सकते हो। उसके बाद जो सेकंड स्कीम आती है वो आती है सुपर bike loan स्कीम, जिसमें आप 1.5 लाख रुपए से 25 लाख रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो इस स्कीम में। और यहाँ पे जो तीसरी स्कीम आती है वो आती है एसबीआई इजी राइड, जिसमें आप जो है pre approved two wheeler loan provide किया जाता है। अभी हम बात करने वाले इस स्कीम के बारे में, SBI two wheeler loan scheme. तो इसमें आपको क्या फीचर्स वगैरह मिलेंगे, तो इसमें आप कोई भी जो है मोटरसाइकिल, इलेक्ट्रिक बाइक अगर आपको बाई करनी है तो आप इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो। यहाँ पे आपके ऑन रोड प्राइस का 85% तक का लोन जो है यहाँ पे बैंक आपको प्रोवाइड करेगा, बाकी का 15% आपको डाउन पेमेंट करनी होगी। मिनिमम एज अप्लाई करने की 21 साल, मैक्सिमम 57 है। मिनिमम आपकी इनकम जो है बारह हजार पांच सौ रुपए की कम से कम होनी चाहिए और ईयरली इनकम जो है 1.5 लाख रुपए की होनी चाहिए। यहाँ पे मिनिमम आप बीस हजार रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो और मैक्सिमम 3 लाख रुपए तक का लोन अमाउंट ले सकते हो इस स्कीम में। यहाँ पे मैक्सिमम आप अपने नेट मंथली इनकम का 4 टाइम जो है मैक्सिमम लोन यहाँ से ले सकते हो। मान लीजिए आपकी मंथली इनकम तीस हजार रुपए है तो आप एक लाख बीस हजार रुपए तक का लोन यहाँ से लेने के लिए एलिजिबल माने जाओगे। यहाँ पे देख सकते हो रिपेमेंट पीरियड जो है 36 मंथ और 48 मंथ का रखा गया है यहाँ पे। अब यहाँ पे एलिजिबिलिटी सबसे बड़ा मेन रिक्वायर होती है कि इनका सैलरी अकाउंट यहाँ पे होना चाहिए। कोई भी सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल वगैरह होंगे वो यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं, और जो भी अगर कोई एग्रीकल्चर से जुड़े हैं जैसे कि फार्मर वगैरह वो भी यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं।
डॉक्यूमेंट दे सकते हो कि क्या क्या लगता है, तो डॉक्यूमेंट में देखिए आपको bank account statement last six month का, दो पासपोर्ट साइज फोटो, उसके बाद सिग्नेचर वेरिफिकेशन प्रूफ, फिर उसके बाद आपको कोई एक आइडेंटिटी प्रूफ देना है जिसमें voter ID card, PAN card, Aadhaar card दे सकते हो, रेजिडेंस प्रूफ आपको देना है, लेटेस्ट सैलरी स्लिप आपको दिखा सकते हो, फॉर्म सिक्सटीन दिखाना पड़ेगा अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो, सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल हो तो आईटीआर जो आप भरते हो वो आपको दिखाना पड़ेगा टू फाइनेंशियल ईयर का, और अगर आप नॉन सैलरीड इंडिविजुअल हो तो आप फिर यहाँ पे प्रूफ ऑफ ऑफिशियल एड्रेस भी यहाँ पे आपको दिखाना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं अगर आप एसबीआई से two wheeler loan के लिए अप्लाई करते हो। अब जो नेक्स्ट बैंक हमने यहाँ पे लिया वो है यहाँ पे एचडीएफसी बैंक। तो एचडीएफसी बैंक में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता है 14.5% से रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे स्टार्टिंग होती है और यहाँ पे जो है आपको ढाई परसेंट तक प्रोसेसिंग फीस लगती है आपके लोन अमाउंट का। डॉक्यूमेंटेशन चार्जेस देखिए दो परसेंट तक लगते हैं, स्टैम्प ड्यूटी चार्जेस जो है अलग अलग हर स्टेट वाइज अलग अलग होंगे, पांच सौ रुपए तक के पीडीडी कलेक्शन चार्जेस लगते हैं। यहाँ पे फीचर्स वगैरह देख लेते हैं यहाँ पे आपको क्या मिलेगा। तो यहाँ पे आपको आपके बाइक के ऑन रोड प्राइस का हंड्रेड परसेंट तक जो है फाइनेंस कर देगी एचडीएफसी बैंक। मिनिमम आप यहाँ पे बारह मंथ और मैक्सिमम फोर्टी एट मंथ के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। एलिजिबिलिटी क्या है तो सैलरीड और सेल्फ एम्प्लॉयड इंडिविजुअल यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। एज जो है इक्कीस से पैंसठ साल के बीच में होनी चाहिए। मिनिमम जो मंथली इनकम यहाँ पर रिक्वायर होती है वो दस हजार रुपए की आपकी होनी चाहिए। अब जो नेक्स्ट हमने यहाँ पे बैंक लिया है वो यहाँ पे है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक में देखिए फुली डिजिटल प्रोसेस वगैरह रहता है। यहाँ पे यहाँ पे आपके ऑन रोड प्राइस का जो है हंड्रेड परसेंट तक फाइनेंस कर दिया जाता है। यहाँ पे जो प्रोसेसिंग फीस लगती है four point seven five percent तक लगती है आपके लोन अमाउंट का, और यहाँ पे जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चलता है वो मिनिमम नौ परसेंट और मैक्सिमम ट्वेंटी एट परसेंट तक का जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे लगता है। वो आपका टू व्हीलर और सुपर प्रीमियम बाइक जो होती है उनके लिए जो है सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चलता है। नेक्स्ट बैंक जो हमने लिया यहाँ पे वो है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, जहां पे आप रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो वो लोन अमाउंट के हिसाब से तय होता है। जो फर्स्ट कैटेगरी में आता है उसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट 18.99 से स्टार्टिंग होगी। जो यहाँ पे मिड प्रीमियम और इलेक्ट्रिक व्हीकल होगा उसमें जो यहाँ पे two wheeler loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट की स्टार्टिंग होगी वो 15.99% से स्टार्टिंग होगी। और पूरी प्रीमियम सेगमेंट अगर आप जो है 20-25 लाख की कोई जो है बाइक बाय करते हो सुपर बाइक, तो उसमें 9.99% से रेट ऑफ इंटरेस्ट की यहाँ पे आपकी स्टार्टिंग होगी। यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्या रिक्वायर होती है तो इंडिया रेजिडेंट होने चाहिए, जो एज होनी चाहिए वो 21 साल होनी चाहिए मिनिमम, और अगर आपकी एज 18 से 21 साल के बीच में है तो आपको एक को एप्लीकेंट ऐड कराना मैंडेटरी यहाँ पे होगा। डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे क्या लगेंगे तो पासपोर्ट साइज फोटो, उसके बाद कोई भी आइडेंटिटी या एड्रेस प्रूफ जैसे कि passport, Aadhaar card, driving licence, voter ID card दिखा सकते हो, और लोन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। नेक्स्ट बैंक हमने यहाँ पे ली है वो है यहाँ पे एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में दो स्कीमें चलती है। सबसे पहले टू व्हीलर जिसमें मिनिमम पच्चीस हजार से लोन की स्टार्टिंग हो जाती है, बारह से अड़तालीस मंथ के लिए आप लोन ले सकते हो, और जो नॉर्मल टू व्हीलर होगी उसमें आपको Axis bank hundred percent on road price पर फाइनेंस कर देगी। वहीं सुपर बाइक के लिए जो है यहाँ पे एक लाख रुपए से स्टार्टिंग होती है, बारह से साठ मंथ के लिए आप जो है मैक्सिमम लोन ले सकते हो। यहाँ पे आपके ऑन रोड प्राइस का 85% तक का जो लोन है वो आपको प्रोवाइड किया जाता है। रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चलता है वो 10 से अट्ठाईस परसेंट तक के अराउंड जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चलता है। तो ये देखिए top 6 बैंक हमने आपको बताई जो आपको two wheeler loan provide करते हैं और देख सकते हो इनमें जो सबसे कम रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे चलता है वो आप देख सकते हो यहाँ पे एक्सिस बैंक में 10 से 28% के अराउंड चलता है। यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा में आप देख सकते हो 13.65 से स्टार्टिंग होती है। तो लगभग जो बैंकों में two wheeler loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो 14% से लगभग स्टार्टिंग हो जाएगी और मैक्सिमम आपका जो है 28% के अराउंड जो है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जाता है। अब वो डिपेंड करेगा आपके लोन अमाउंट पर, कितना आप लोन अमाउंट ले रहे हो, क्रेडिट स्कोर आपका कितना अच्छा है, उसके हिसाब से जो है यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट तय होता है। तो I hope हमारी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे हम किस बारे में आपके लिए वीडियो बनाएं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।